ठीक है, अपन कहाँ तक देख देख चुके थे? मौसम के अनुसार क्या होता है, अंडाशय का वो क्या होता है, आकार बदलता रहता है और इसके बाहर की तरफ क्या है, एक आवरण पाया जाता है। क्या है, जिसे अंडाशय का आवरण कहते हैं। ठीक है, इसके बाहर की तरफ क्या पाया जाता है, आवरण पाया जाता है प्रत्येक अंडाशय के बाहर, जिसे क्या कहते हैं, अंडाशयी आवरण कहते हैं। ठीक है, अब देखिए जो परिपक्व अंडाणु बाहर की तरफ और अपरिपक्व अंडाणु, देखिए परिपक्व जो अंडाणु होंगे, ठीक है, वो क्या होंगे, बाहर की तरफ, परिपक्व अंडाणु वो तो क्या होंगे, बाहर की तरफ, और अपरिपक्व अंडाणु होंगे वो क्या होंगे, अंदर की तरफ। अपरिपक्व क्या होंगे, अंदर की तरफ, और परिपक्व अंडाणु क्या होंगे, इसमें बाहर की तरफ स्थित होंगे। ठीक है, जो परिपक्व अंडाणु होगा उसमें क्या पाई जाएगी, कोशिका पाई जाएगी, और उसमें क्या होगा, योक या पीतक की बात करते हैं, पीतक क्या होगा, अधिक होगा, पीतक अधिक होगा, पीतक क्या होगा, अधिक होगा। जिस किसकी बात कर रहे हैं अपन, इसके अंडाशय की, देखिए फिर से बोल रहा हूँ, अंडाशय है, ठीक है, जो कैसा है, असियाकार है, जो मौसम के, जो सफ़ेद है, ठीक है, और जो क्या करता है, मौसम के अनुसार बदलता रहता है, ठीक है, और इस अंडाशय के बाहर, प्रत्येक अंडाशय के बाहर क्या पाया जाता है, अंडाशयी आवरण पाया जाता है। ठीक है, अब इसके अंदर जो अंडाशय में जो परिपक्व अंडाणु होंगे वो क्या होंगे, बाहर की तरफ होंगे, और अपरिपक्व अंडाणु क्या होंगे, अंदर की तरफ होंगे। ठीक है, इनके बीच में क्या पाया जाता है, मीडियन गैप पाया जाता है, जिसे कार्डियोपाइलोरिक क्या बोलते हैं, गैप बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए इसके बाद में जब अपन बात करते हैं इसकी अंडवाहिनी की, ठीक है, तो अंडवाहिनी कहाँ से निकली रहती है, मध्य भाग से एक चौड़ी व पतली भित्ति जैसी क्या है, देखिए मध्य भाग से चौड़ी व पतली, ठीक है, क्या निकली रहती है, अंडवाहिनी निकली रहती है। कहाँ से, इसके मीडियन वाले भाग से क्या है, क्या निकली रहती है, चौड़ी पतली भित्ति वाहि, चौड़ी पतली भित्ति युक्त क्या है, वाहिनी निकली रहती है, जिसे क्या कहते हैं अपन, अंडवाहिनी। अंडवाहिनी क्या होती है, अपनी तरफ से कहाँ पर तीसरी जोड़ी जो टांगे हैं, जो तीसरी जोड़ी जो टांगे हैं, अपन ने बात करी किसकी, तीसरी जोड़ी जो टांगे थी वहां पर क्या होता है, इसका जेनिटल ओप, ओप, ओपनिंग क्या जो फीमेल जेनिटल पोर क्या होता है, खुला हुआ होता है, ठीक है। और यहीं पर क्या होता है, एक जनन छिद्र होता है। क्या होता है, जनन छिद्र होता है, जिसके माध्यम से क्या होंगे, शुक्राणु इसके यहाँ तक पहुंचेंगे। क्या होंगे, पहुंचेंगे, ठीक है। तो ये तो बात हो गई बेटा जी किसके, इसकी बात करते हैं, इसके अंदर क्या हो गया, ये इसका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया। क्या हो गया, इसका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, ठीक है। अब देखिए इनके अंदर निषेचन कब होगा, ठीक है। पर इनका जो प्रजनन काल माना जाता है, इनका जो प्रजनन काल माना जाता है वो कब माना जाता है, मई। कब माना जाता है, मई, ठीक है। मई से अगस्त के बीच, मई से अगस्त के बीच क्या है, इनका प्रजनन काल माना जाता है, ठीक है। इस, इसमें क्या होगा, उस जो इस काल के अंदर नर का, नर के जननांग क्या हैं, वो परिपक्व होकर के क्या करेंगे, युग्मकों को क्या करेंगे, रिलीज करेंगे या बाहर निकालेंगे, या युग्मकों का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। क्या करते हैं, युग्मकों का निर्माण करते हैं परिपक्व होकर। कब, मई से अगस्त के बीच क्या है, ये परिपक्व होकर के क्या है, युग्मकों का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। और इनमें निषेचन होगा, वो कैसा होगा, बाह्य। बात कर रहे हैं निषेचन की, किसकी बात कर रहे हैं, निषेचन की। निषेचन कैसा होगा, बाह्य। मेल और फीमेल जो अपन बात कर रहे हैं, मेल और फीमेल क्या होंगे, जो उनके गैमेट्स होंगे वो क्या करेंगे, बाह्य निषेचन करेंगे। कैसा कैसा निषेचन करेंगे, बाह्य निषेचन करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये जो नर है, ये जो अपन बात कर रहे हैं नर जो प्रौन है, ये क्या है, अपनी टांगों की सहायता से क्या है, किसको, फीमेल को क्या कर लेगा, जकड़ लेगा। क्या कर लेगा, नर जो, नर जो प्रौन है वो क्या है, अपनी टांगों की सहायता से क्या कर लेगा, मादा को जकड़ लेगा और मैथुन की क्रिया क्या करेगा, प्रारंभ करेगा। जैसे ही क्या है, मादा क्या करेगी, अंडों को छोड़ देगी, ठीक है। वैसे ही नर युग्मक क्या कर देगा, उसके अंडों को निषेचित कर देगा। यानी कि इसका शुक्राणु, मेल का शुक्राणु मादा के अंडाणुओं को क्या कर देता है, निषेचित कर देता है। क्या कर देता है, निषेचित कर देता है, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गई इसके किसकी बात करी अपन ने, निषेचन की, ठीक है। निषेचन कब होगा? मई से अगस्त तक होगा। परिपक्व युग्मकों का क्या होगा? निर्माण होगा। क्या होगा? परिपक्व युग्मकों का निर्माण होगा। इनमें निषेचन कैसा होता है? बाह्य होता है। इसके अंदर क्या होता है कि जो फीमेल है वो अपनी टांगों की सहायता से क्या है, मादा को जकड़ लेगा और मैथुन की क्रिया को क्या करेगा, संपन्न करेगा, ठीक है। उसके बाद में क्या होगा? उसके बाद में जब अपन बात करते हैं तो क्या है, जैसे ही मादा अंडों को क्या कर देगी, रिलीज कर देगी। कैसे क्या कर देगी? अंडों को रिलीज कर देगी। वैसे ही नर का जो शुक्राणु है, नर का जो शुक्राणु है मादा के क्या कर देगा, मादा के अंडाणु को निषेचित कर देगा, कर देगा, ठीक है, निषेचित कर देगा, ठीक है। अब इसके परिवर्धन की बात करते हैं, डेवलपमेंट। इसका परिवर्धन भी तो होगा, नर और मादा युग्मक मिलेंगे तो आगे आगे, आगे क्या होंगे, स्टेज का निर्माण करेंगे, ठीक है। अब देखिए मादा काफी अधिक संख्या में क्या करती है, अंडों को देती है। देखिए मादा क्या है, बहुत सारी संख्या में क्या करती है, अंडों को देती है, ठीक है। ये अंडे कहाँ पर, अध्यावरणी ग्रंथि द्वारा क्या है, स्रावित चिपचिपे पदार्थ द्वारा क्या है, आपस में जो अध्यावरणी जो ग्रंथि है उनके माध्यम से क्या है, चिपचिपे पदार्थ का स्राव होता है, जिसके माध्यम से ये क्या है, चिपके हुए रहते हैं, ठीक है। अब इस तरह क्या होगा, जब जनन काल में मादा अनेक अंडों, अंडों को क्या है, अपने ऊपर लादे रखती है। जनन काल के वक्त में क्या है, बहुत सारे अंडों का निर्माण क्या है, इसके अंदर होता है, ठीक है। अब देखिए मादा हर समय क्या है, अंडों में, अंडों में अपने साथ लिए घूमती है, ठीक है, और शिशु प्रोन बाहर निकल जाते हैं। अंडों को क्या है, अपन बात करते हैं किसकी, मादा क्या करेगी, नर वो उसको अंडों को क्या है, अपने अंदर सहेजे रखती है, ठीक है। और जब वक्त आएगा तब क्या है, अंडे क्या होंगे, बाहर की तरफ निकल जाएंगे। तो डेवलपमेंट कैसा होगा, प्रत्यक्ष होगा। डेवलपमेंट कैसा होगा, प्रत्यक्ष होगा। क्या, कैसा डेवलपमेंट होगा, प्रत्यक्ष होगा, ठीक है। अंडों में वयस्क की आकृति के ही क्या है, अंडों में जो शिशु निकलेंगे वो क्या है, वयस्क की आकृति के ही निकलेंगे, ठीक है। एक अडल्ट की तरह ही क्या है, अडल्ट की तरह ही क्या है, शिशु निकलेंगे, जो कैसे होंगे, सेम होंगे, किसकी तरह, अडल्ट की तरह सेम होंगे, ठीक है।
ठीक है, और कुछ समय पश्चात शिशु माता के पास जो प्लव पादों से चिपके रहते हैं और कई बार इनमें क्या हो जाती है, मोल्टिंग की क्रिया हो जाती है, जिसके माध्यम से क्या है, वह वयस्क में क्या है, बदल जाता है। देखिए बेटा जी, बात किसकी करी अपन ने आज, अपन ने इसके डेवलप, इसके किसकी बात करी, मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करी। कल इससे पहले वाली क्लास में अपन ने क्या देखा था, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखा था, ठीक है। अब अपन बात करते हैं इसके अंदर मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या होता है, ये अंडा से होता है। क्या होता है, अंडा से होता है। इन अंडाशयों के बीच क्या है, मीडियन गैप पाया जाता है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, कार्डियोपाइलोरिक स्टेड या गैप बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर अंडाशय होता है जो कैसा होता है, सफ़ेद होता है। कैसा होता है, सफ़ेद होता है। इस अंडाशय के बीच जो अंडाणु होते हैं, जो परिपक्व होते हैं, वो बाहर की तरफ होते हैं, जिनमें पीतक की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। और अपन बात करते हैं जो अपरिपक्व होते हैं वो क्या होते हैं, अंदर की तरफ उपस्थित होते हैं, ठीक है। इनसे क्या है, इनके मध्य से क्या निकली रहती है, अंडवाहिनी निकली रहती है, जो पतली भित्तिनुमा संरचना होती है, जो आगे चलकर किसमें किसमें खुलती है, फीन फीमेल जेनेटाइल पोर के अंदर खुलती है, ठीक है। इसके माध्यम से ये क्या है, थर्ड जो तीसरी जोड़ी जो टांगे हैं उनके पास क्या है, ये खुलता है, ठीक है। और मेल के अंदर पांचवी जोड़ी में खुलता था, ठीक है। कोक्सा के पास ये थर्ड जोड़ी वॉकिंग लेग्स बात करते हैं, इसके किसकी बात करते हैं, निषेचन की। मई से अगस्त के बीच इनमें निषेचन होता है। परिपक्व युग्मकों का क्या है, परिपक्व युग्मकों का निर्माण होता है। निषेचन कैसा होता है, बाह्य प्रकार का होता है। नर का जो शुक्राणु है मादा के अंडाणु को क्या कर देता है, निषेचित कर देता है। और परिवर्धन किस प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष प्रकार का होता है। कैसा होता है, प्रत्यक्ष प्रकार का। इनके अंदर क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, ये मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम अपन क्या है, दोनों के पढ़ चुके हैं। अगला अगली क्लास में।